जेहिं दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर जूनियर हाई स्कुल साइक अध्यापक बर्टि परिक्षा के लिए हाँ पर सामन ग्यान समसामाई की और तार के ज्यान से संबंदित महत्तुपुन कॉस्चन आंसा तो वीडियो को पूरा वस्त देखना है अगर आप चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सस्क्राइब कर लें बेल आइकन दबाए ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी सबसे पहली आप कहां तक पहुंचे आज का अपने यहां पर फर्ष्ट हैं कि साथ किस देख ले भाग लिया था तो आपका राइट आंसर हो घा यहां पर फ्रांट विकलत नमबर B आपका यहां पर पार सही आंसर है नय़ childcare बथाने ही थी इसमें भारत की rank बताना है question number 2 में भारत की कितनी rank थी तो आपके यहाँ पर question number 2 का right answer है चासी भा, चासी भी rank थी भारत की तो विकल्प number D यहाँ पर सही answer होगा question number 3 आपसे यहाँ पर पूँचा है नम्नमेसी किस राज्य में भूमी, स्वामित, अधीनियम, संबंधी, कानून में संसुधन किया गया है केरल, पस्चे, बंगल, तमिलनाडु या जम्मू कस्मीर तो आपके यहाँ पर सही answer है question number 4 आपके संगटन ने जनवरी 2021 में बैस्विक उर्जा सुरक्षा को पढ़ाने के लिए भारत के साथ रणनेतिक साज़दारी समझोते के लिए एक प्रेमबार के परहां स्ताक्षर किये है तो किस संगटन ने किये हैं तो question number 4 का आपके जो सही answer है वह विकल्प नमबर C अंतराष्टी ऊर्जा या जन्सी I,E,A आपका सही answer हो का विकल्प नमबर C राइट answer Question number 5 पूँचा गया है किस संगटन ने भारत में विस्वी की पहली क्वाइंट से Computing Application इस्तापित करने के लिए Electronics और सूचिना प्रोध्योगी की मंत्राले की साथ भागिदारी की है तो किस ने की है यह भागिदारी तो question number 5 का आपका सही answer है विकल्प नमबर D यानि कि अमिजन बेप सर्फसेज आपका हैंपर सही answer होगा Question number आपका हैंपर 6 पूँचा क्या है क्या पूँचा है कि देख लेते हैं Question number 6 आपका हैंपर गया सही तो राष्टे विकास कारिक्रम UNDP ने हाल ही में मानव विकास सूचकंग 2020 रिपोर्ट जारी किये है इस रिपोर्ट के संदर में निम्लिकत कत्नों में से कौन सा कतन सत्य है कौन सा कतन सत्य कूट यहां पर दिये गये हैं और आपका यहां पर question number 6 का सही answer है आपका एक दो तीन एक दो तीन आपकी जो है तीन हो सही है तो विकल्प नंबर आपका डी यहां पर सही answer है question number 7 क्या पूंचा गया है तो question number 7 आपका यहां पर दिया गया है देख लेते है question number 7 देखिए भारत में नई संसद की आधार सिला के स्तिती को रखी गई थी तो भारत में नई संसद की जो आधार सिला रखी गई थी वहाए कि स्तिती को रखी गई थी तो 10 देसंबर 2020 को तो विकल्प नंबर डी आपका यहां पर सही answer है question no.8 पूचा है UNESCO की सईयोग से दिये जाने वाले बैस्विक सिक्षक प्रोस्कार से सम्मानित किए गए है कौन से सम्मानित किए गए है तो question no.8 का right answer है आपका रंञेजीस है दिस साले आपका right answer है question no.9 है 2020 के विजेता कौन है तो 2020 के विजेता पूचा है में हाल ही में नए विधान मंदल का गठन किया गया है इस अंदर में कौन सा कथन सत्य है तो यहां पर कूट भी दे गए हैं और आपका question number 10 का D right answer एक दो तीन एक दो तीन आपके यहां पर सही answer एक तीनों कथन सत्य है question number आपके 11 पूँचा है क्या पूँचा है तो देख लेते हैं यहां पर तृपिटा के नमलिकत में से किससे संबंदित हैं तो आपके हैं आपके यहां पर सही answer होगा जैनियों से बध्दों से सिक्षों से हिंदों से 11 का right answer है आपका बध्दों से विकलब नमबर B आपका सही answer है 11 का question number 12 का पहला सासक कौन था पाल वंच का पूँचा है तो 12 का right answer होगा आपका गोपाल पाल वंच का पहला सासक कौन था तो गोपाल 12 का सी right answer आपका हैं पर किस सासक ने भारत में तुगलग बंज की new रखी थी बै, कौन से सासक है, तो 13 का right answer बता ना है, और 13 का right answer है, आपका विकल्प number यहां पर फी right answer है, यानि की जा सुद्दीन तोगलक आपका सही answer है, जा सुद्दीन तोगलक, question number 14 है किस बरस बाबर ने सुल्तान इब्राह्म लोदी को पानीपत की लडाई में पराज़त किया था तो किस वर्स पराज़त किया था तो आपका यहां पर question number है आपका चवधा और 14 का अबीराइट आंसर है 1526 इस भी में बास्गोटी गामा जो थे, ये किस वर्स काली तट में उतरे थे, ये आपको बताना है, बास्गोटी गामा किस वर्स काली तट में उतरा था, तो आपका question number 16 का सही answer है विकलत number D, यानि की 1498 में, question number आपका यहाँ पर 17 क्या पूंचा गया है, तो question number 17 आपका यहाँ पर दिया ग कई तो आपका सही answer है उतर प्रदीस में, question number 18 है मतमा गांधी भारती राष्टी कांग्रेश के अध्यक्ष किस वर्स बनी थी, question number 18, और 18 का सही answer है B, आपका 1924, आपका यहाँ पर सही answer है 1924 में, question number आपका यहाँ पर 19 मूंचा है, कि 1947 में लावड मांट वैटन द्वारा घोस अध्यक्तान के लिए सीमा आयुक के अध्यक्ष कौन बनी थी, तो 19 का आपका जो सही answer है, आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, question number 20 है, सत्य में हो जाएते हैं, महा का बे हैं, और कहां से उद्रत है, तो आपका सही answer है 20 का C, यानि कि मुंडक उपने सद से आपका सही answer हो 21 question पूँचा है भारत का विश्व में चेतरपल की आधार पर कौन सा इस्तान है, दूसरा, चटा, चौता, सात्वा, चेतरपल की आधार पर बताना है, तो 21 का D, राइट आंसर होगा, आपका सात्वा, बिलकुल सही 21 का D, सही answer है, question number आपका 20 पूँचा है, निमने लिखित म इसे कौन सा परवर्तिय दर्दा उत्तरखंड में इस्तित नहीं है, नहीं है पूँचा है, उत्तरखंड में इस्तित नहीं है, तो 22 का राइट आंसर है आपका सिपकीला, सिपकीला 22 का भी राइट आंसर है, निमने लिखित में इसे कौन सी नदी थार्रेगेस्तान से होकर बहती है वह नदी आपके लिए बताना है कौनिसी वह नदी है तो तेजिस का सही आंसर, सी-right आंसर है लूनी, लूनी आपके यहाँ पर सही आंसर है, लूनी बिल्कुल सही, question number 24 पूँचा है, टेरा रोसा सब्द का ताथपर क्या है, तेरा रोसा सब्द का ताधपर बताना है तो 24 का सई आंसर है आपका लाल मिट्टी से लाल मिट्टी से इसका ताधपर है बिलकुल सई विकल नमबर B भारत दुनिया में खालिस्तान सबसे बड़ा फल उत्पादक है तो बताएए कौनसा है तो 25 का सई आंसर है तो भारत दुनिया में खालिस्तन सबसे बड़ा फल उत्पादक है दूसरा चोथा तीसरा पांच बार राइट आंसर पच्चिस का आपका ए यानि की दूसरा आगामी बे जनजातियां है जो रहती हैं अंडवा निकुबार में नागलेंड में मिजुरम में राजस्तान में त कमेटी जो है इसके चेयर में पूंचा 27 में तो 27 का डी राइट आंसर है यानि की आपका राइट आंसर होगा डाक्टर भी आर अम्बेटकर आपका सही आंसर है कौस्चे नमबर 28 पूंचा है क्या पूंचा है भारत में राष्ट पती अपना कारेकाल पूरा होनी के पहले अपने त्याग पत्र किसको सौंपता है तो मुख्य न्यादीश को प्रिधानवंतिरी को उप्राष्टपती को लोगसभा अध्यक्ष को 28 का सही आंसर है आपका B आनकी उप्राष्टपती को अपना त्याक पत्र सौंपता है Q29 मुख्या है लोगसभा की सदस्तिता के लिए उम्मीदवारों की न्यूंतम आयू क्या नरधारित की गई है Q29 में Q29 में बताना है और 29 का सही आंसर है आपका विकल नंबर B आनकी 25 वर्स है toB25 आपका सही आंसर है के अंदिए the सतरकता आयोक्ते अपने पद पर बना रह सकता है बताए question नंबर 30 का right answer बताना है क्या होगा question नंबर 30 का सही। Do तो Hiç करा राइट आंसर है D ननगी 75 वर्स की आयू यिया आपका यहांदा पर सही आंसर होगा तो भाय कौन सी सम्मीत है, तो 31 का सही आंसर बताना है, और 31 का सही आंसर है बलवनतराई, बलवनतराई आपका सही आंसर है, question number आपके यहां पर 32 है, सम्मीधान की किस अनुचेद की प्राधानों की अंतरगत भारत सरकार ने भारत रैत नो पन मसरी को प्रारम्ब किया, भाय आपका 33 से किसी फसल को सहायता देने के लिए सरकार नमलिखत में से कौन सी घोशन करती है कौन सी घोशन करती है तो 33 का आपका जो सही आंसर है घोशन करती है कौन सी नियूंतम समर्थन मूल ले यह आपका भी राइट आंसर यहां पर होगा question number 34 पूंचा है क्या पूंचा है तो देख लेते हैं निमलिकित में से एक 11 यूजना ब्याय का सबसे महत्पुन आइटम कौन सा है तो यहाँ पर question number 34 का अंसर बताना है और 34 का विकल्प नंबर आपका ये राइट आंसर ब्याज का भुपतान ब्याज का भुपतान आपका सही आंसर है रोजगार की आउसरों की कमी की सही ये सबसे सही ब्याख्या है question number 35 पूंचा है आपसे रोजगार की आउसरों की कमी की सबसे सही ब्याख्या है तो 35 का आपका यहाँ पर राइट आंसर 35 का विकल्प नंबर क्या होगा 35 का B. right answer है, सिर्मिक्स जतना काम करने में सक्षम है, उससे कम-काम कर रहे हैं, यह जो है विकल्प number B. right answer आपके हिहां पर है, अंतराश्टि यह गमन यानि की migration क्या है, देशों के बीच में लोगों का संचलन, या लोगों का सहर से ग्रामिर चेतरों में संचलन, या देश के देश में लोगों का संचलन आपका इहां पर विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर होगा question number आपका इहां पर 37 पूँचा भूपकंप को record करने के लिए निमलिकित मैंसे किस उपकरण का इस्तिमाल किया जाता है यह question तो कई बार पूँचा जा चुका एक्जाम में है कि भूपकंप को record करने के लिए किस उपकरण का इस्तिमाल किया जाता है तो आपका सही आंसर होगा 37 का विकल्प नंबर ए सी सुमोग्रॉप सी सुमोग्रॉप आपका सही आंसर है अंगला question है सर परथम परष्टितिक तंतर सब्द का प्रयोग किया था तो सर परथम परष्टितिक तंतर का प्रयोग किया था 38 का राइट आंसर है यानि कि ये जीट टैंसले आपका हैंपर सही आंसर है question number 49 पूँचा है निम ने प्रदूसक एजेंडों में से कौन सा एजेंट है ओजोन परत्मेचेद बनाने के लिए जिम्मिदार है बताईए question number 49 का सही आंसर आपका क्या होगा 49 पा question है और आपका right answer 49 का B आनिकी CFC आपका right answer CFC बिलकुल सही आंसर बताया है question number 45 पूँचा है नंगरपालिका की कूले कचड़े एक बड़े फरनेस में जलाए जाते हैं इस फरनेस को क्या कहा जाता है तो 40 का आंसर है इस फरनेस को कहा जाता है क्या आपका right answer है इन सिन रेटर आपका right answer होगा दूद की घंता मापने के लिए कौन सा उपकरण उप्यप्य किया जाता है तो question number 41 का आंसर बताना है और 41 का right answer क्या होगा 41 वा question है विकल्प नंबर लेक्टू मीटर जो एक दिया गया है आपका सही आंसर है लेक्टू मीटर बिलकुल सही आंसर बताया है question number आपका यहाँ पर अंगला क्या पूंचा है तो देख लेते हैं question number यहाँ पर 42 दिया गया है कि रसायनिक उर्जा को बिद्दोत उर्जा में रूपांतरित किसके दौरा किया जाता है question number 42 में बताना है तो 42 का right answer आपका यहाँ पर होगा question number 43 का सही आंसर है यहाँ पर अनुपात में बताना है जल में hydrogen तता oxygen का अनुपात भार के अनुसार है तो 43 का right answer एक अनुपात आठ आठ आपका सही आंसर होगा निमने लिकेत में से कौन सा पधार्त है एक नाच पकने वाली बरतन की सताय पर लेपित किया जाता है वाई कौन सा पधार्त है वाई पधार्त आप इहाँ पर बताईए question number है आपका 44 और D right answer है टेफलोन आपका सही आंसर है टेफलोन जनोंने बताया है उनका सही आंसर हमारे पेट में इस्तित पाचक रस में मुख रूप से खालिस्तान होता है हमारे पेट में इस्तित पाचक रस की रूप में मुख रूप से क्या खालिस्तान होता है तो आपका 45 और C right answer है hydrochloric अमल आपका सही आंसर है विकल्प नमबर C malaria रोग से सरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है पिलीहा फैंपड़े लीवर या अस्तियां तो यह question महत्तपून है malaria से जो सरीर का जो अंग प्रभावित होता है बहें अंग कौन सा है तो आपका right answer पिलीहा पिलीहा विकल्प नमबर E आपका सही आंसर है और असरी कल्प का चेहन करें जो तीसरे सब्द से उसी तरह सम्वंदे थे जिससे तरह से दूसरा सब्द पहले सब्द से सम्वंदे थे गर्यान का termometer हो जाएगा आतरता का यहाँ पर क्या हो जाएगा यह आपको बताना है आपकी जो है reasoning से संबंदित question हैं तो इनको छोड़ देते हैं तो इस पर काचा रामचन सुकल जी ने रीतिकाल का समय माना है तो आचा रामचन सुकल जी है इन्होंने रीतिकाल का समय कब से कब तक माना है यह आपको यहाँ पर बताना है तो आपका हैं पर right answer अगर आपसे बनता है तो आप comment में जरू बताएं और आपका हैं पर सही answer होगा विकल्प number B आपका right answer है बिल्कुल सही 1719 तो आपका विकल्प number B नहाँ पर सही answer होगा question number आपका यहाँ पर bound पूचा है हिंदी सायत का आलूचिनात्मक इतिहास के लिखक कौन है आचार रामचन सुकल है हजारी परसाद दुबेदी रामकुमार बर्मा या भागीरत मिस्र तो आपका bound का right answer है रामकुमार बर्मा आपका यहाँ पर सी right answer होगा यान की हिंदी सायत का आलूचिनात्मक इतिहास तो रामकुमार बर्मा question number आपका यहाँ पर जो त्रेपनवा पूँचाए कि निमने लिखत मेंसे कौन सी पुस्तक आचार हचारी परसाद दुबेदी जी की नहीं है देखें नहीं पूँचाए आपसे यहाँ पर तो नहीं में आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा right answer नहीं में आपका b right answer hindi saitic की आलोछिना यह जो है आपका सई आंसर है विकलप number b question number आपका चंवगन पुंचा है सिवसे सरोज का रशिनाकाल है सिवसे सरोज का रशिनाकाल कितना है आपके लिए बताना है चार विकल्प भी देगा है question number चॉंगन है और महत्तुपण question आपसी आपर पूंचा है सिवस है सरोच का रशिनकाल तो चॉंगन का विकल्प नबर ए राइट आंसर है 1883 ईसी आपके हैं पर सही आंसर है 1883 ईसी भी आपके हैं पर सही आंसर हो का question number 55 है निमलिकत में से किस रचिना में कलबक सेली का प्रियोग नहीं हुआ है नहीं हुआ है पूंचा आपसे तो नहीं हुआ है जम्मु स्वामी राज में पाहुड दोहां पयूम चलिए या महापरान तो question number 55 का आपका जो सही आंसर है बहे आपका पाहुड दोहा विकल्प number C आपका राइट आंसर यहां पर है question number 56 आपसे यहां पर पूंचा क्या है बारे बरसलो कूकर जीये अरुतेरा इलो जीये सियार एक यह जो पंती है किसकी पंती है यह आपको यहां पर वताना है question number 56 का आंसर क्या होगा बारे बरसलो कूकर जीये औरुतेरा इलो जीये सियार यह पंती है आपका राइट आंसर होगा जगनिक किसकी है जगनिक यानिक विकल्प number C आपका राइट आंसर यहां पर होगा question number 15 का सब्शन का सही आंसर क्या होगा कि जो सिद्ध कभियों दौरा प्रिव्प्त भासा को कहा जाता है question number 15 क्या हूँचा है निरंजनी संपरदाय की परवरतक कभी कोन है दादू रयाल है गरीव दाश है हरी दास है यह सुंदर दास है निरंजनी संपरदाय की पिरवर्थक कभी है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नमबर B आनिकी हरीदास आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल चाही हरीदास आपका सही आंसर होगा कौशे नमबर 69 है निमलिकित में ऐसी कौन सा सुमेलित है तो यहाँ पर सुमेलित है पूंचा है तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर सुमेलित है जो कौन सा है दो इता दो इतबाद यह निमबार कशारी आपका यहाँ पर विकल्प नमबर D जो है यह आपका सुमेलित ह दोएत्ता दोएतबाद निम्बार का चारे यह आपका सही आंसर होगा कौश्य नमबर 65 है कि रामचन सुकली के अनुसार कबीर दास का जन्म कब माना जाता है तो रामचन सुकली जी के अनुसार बताना है कबीर निदास का जन्म कब माना जाता है तो 60 का right answer है आपका विकल्ब नंबर यहां पर 60 का right answer होगा C आनि की विक्रम संबच 1455 आपका right answer है बिल्कुल सही question number 61 पूंचा है नमलिकेत में ऐसे कौन सी रचिना तुलसी दास की नहीं है देखे नहीं पूंचा है तुलसी दास जी की नहीं है रचिना कौन सी नहीं है तो 61 question है और भुथी महत्वण question पूंचा गया है और आपका right answer होगा असल question है और चत्रा वली आपका सही answer है चत्तरा वली आपका right answer 1-2 का right answer提gt का D 62 का सही आंसर बताना है गो रख जगायो जोग भगती भगायो लोग किसे ने कहा था तो 62 का D.R.A. आन्सर है आनि कि तुलिसी दास तुलिसी दास आपके यहां पर सही आंसर है बिलकुल सही Quse no. 63 पूंचा है राश पंचत ध्याई क्या रचेता जो है वे कौन है आपको यहाँ पर बताना है तो राश पंचत ध्याई की रचेता यहाँ पर कोन है नंद दास है परमान। दास है या किर्षन दास है रस खान है Q3 से और चार्वे कल्प आपके यहां पर दे गए हैं और आपका सही आंसर है नंददास आखरी में आपके लिए बताना है यहां पर 100 question में से कितनी question आपसे यहां पर सही बनी हैं तो आप ज़रूर बताएं कमेंट में और वीडियो को सबी लोग लाइक बस से कल लें यहां पर आपका question नुम्बर यहां पर चॉसट पूँचा है भासा भूशन ग्रंत की रचेता कौन थी तो भासा भूशन ग्रंत की रचेता आपसे पूँचा है चिंता मनी तरपाथी भूशन कभी कुलपती मिस्र या महाराज जस्बंत से हैं 64 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर D महाराज जस्बंत से हैं आपका यहां पर सही आंसर है बिल्कुल सही Q65 पूंचा है नियम्नानकित में से किस ग्रंथ की सभी काभ्यांगों का बिवेचन किया गया है तो किस ग्रंथ की सभी काभ्यांगों का बिवेचन किया गया है तो आपका राइट आंसर है Q65 का कभी कुल कल्प तरू यानि की विकल्प नंबर आपका D यहां पर सही आंसर है विकल्प नंबर D आपका सही आंसर है निमनलिकित ग्रंथों का उनकी रशिनाकारों की साथ सही सुमिलन है, तो सही सुमिलन है, कौन सा है यहाँ पर बताना है, तो आपका 66 का सही आंसर क्या होगा, 66 का आपका राइट आंसर होगा, विश्णुपद कीरतन रसनिधी, विकल्प नमबर C, आपका यहाँ पर 66 का सी रा उनका सही आंसर है, यहाँ पर question पूँचा क्या है, कि महा कभी भूशन की रशिना है, महा कभी भूशन की रशिना कौन सी बताइए, रेणु का है, दीबसिका है, चिदंबरा है, या 77 साल दसक है, question number 67 पूँचा है, और right answer होगा, 67 साल दसक, आपका सही आंसर है, महा कभी तो आपके यहाँ पर जो सही आंसर है, ललित ललाम किसका ग्रंथ है, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है, 68 का विकल नमबर D, आनिकी मतीराम आपका सही आंसर है, मतीराम आपके यहाँ पर सही आंसर होगा, question number आपके यहाँ पर 79 पूँचा है, क्या पूँचा है, भरी रही भनक भनक ताल तालन की तनक तनक टामें कि छुरीन की एह जो है किस कभी के चंद की पन्तियां है चंद की पन्तियां तो किस कभी रतनाकर, देव, पद्माकर यBoy दुज Q Sug?mbre79 का सई आंसर बताना है तो 79 ने हैं तो Cright Aiya औंसर देब बाल बिनोध है तो आपके हैं आपर 70 का राइट आंसर है बाला बोधनी विकल्प नमबर ये सही आंसर है भारत भारती काप्वे का प्रकासन कब हुआ कॉस्चिन नमबर 71 का राइट आंसर बताना है तो 71 का आपका जो सही आंसर है भारत भारती काप्वे का प्रकासन कब हुआ तो 71 का राइट आंसर है विकल्प नंबर C 1912 में 12 इस भी में छायवाद तत्त तहा प्रकृति के बीच जीवन का उद गीत है एह उद घोस्त है तो एह उद घोस्त किस का है यह आपको बताना है महादेव बर्मा जैसंकर प्रसा नंदलारी वाच्पिय या रामबलास सर्मा तो जक्ष थे कौन थे तो 73 का राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है तो आपका राइट आंसर विकल्प नंबर B आनिकी प्रयमचंद्र है प्रयमचंद्र आपका सही आंसर होगा मुक्ति बोद का ब्रह्म राक्षस किसका पृति निधी है बुद्धी जी भी निमनबर्ग पूझी पती या सरवहारा बर्ग है तो आपके हैं पर 74 का राइट आंसर होगा बुद्धी जी भी बुद्धी जी भी आपका सही आंसर है कौस्चन नंबर 75 है संसद से सलक तक की रशिनाकार कौन है संसद से सलक तक यह कौस्चन तो कई बार पूँचा जा चुका इनकी रचना है तो विल्कूल सही विकल्प right answer है आपका 75 का कौस्चन नंबर 76 आप से यहां पर पूंचा या है क्या पूंचा है उटौँ की आकिरती की आधार पर निल्फित में से कौन अप ब्रत मुखी सवर हैं आप ब्रत्त मुखी सवर बताने हैं आपके लिए कौन सा है यहाँ पर तो question number 76 है और 76 का जो सही answer है बहे आपका विकल्प number 1 यानि की E, E आपके हैं पर right answer होगा बिल्कुल सही विकल्प number A right answer है अगोस बढ़न कौन सा है यहाँ पर अगोस बढ़न का chain करना है अगोस बढ़न कौन सा है चार विकल्प आपकी यहाँ पर दिये गए है अगोस बढ़न का chain कीजिए और आपके यहाँ पर 77 का right answer विकल्प number D यानि की सा आपका सही answer होगा अल्प ब्राम चिन्न करना है अल्प ब्राम चिन्न कौन सा है तो 78 का सभी के लिए पता होगा अल्प ब्राम का चिन्न यह है अल्प ब्राम का चिन्न तो सभी लोग जानती होंगे तो विकल्प number D right answer है कौशी नूमर 89 है भग्वो से तो बहुत ही दूस्चरित्र व्यक्ति है में सुद्ध vartनी यहाँ पर दूस्चरित्र का सुद्ध ब्राम धानी आपक के लिए बताना है कौश्य नूमर 89 में आपका सही answer है दोस चरित्र होगा यहाँ पर दूस चरित्र लिखा है दोस चरित्र आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नमबर ए राइट आंसर है इन्हें नामों में से एक बरतनी असुद्ध है बताईए कौनसी वह बरतनी है जो असुद है इन नामों में से तो अस्ची का यहाँ पर जो सही आंसर है अस्ची का D राहुल सान क्रिटायनन आपका यहाँ पर सही आंसर हो का विकल्ब नमबर D बिल्कुल सही कौस्चन नमबर 81 पूंचा है संग्या का भेद नहीं होता व्यक्तिवाचक निजवाचक जातिवाचक या भावचक कौस्चन नमबर 81 है संग्या का भेद नहीं होता है तो निजवाचक विकल्ब नमबर आपका C यहाँ पर राइट आंसर है बिल्कुल सही बैधव्य एक भाव वाचक संग्या है जो की विशेशन खालिस्तान से बना है बैद, बिधवा, बैधानिक या बिभा है तो आपके हैं पर 82 का सही आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर 82 का विकल्प नमबर C आनिकी बिधवा आपके हैं पर सही आंसर होगा कॉश्य नमबर आपके हैं पर 83 पूचा की निमने लिखत बाके में किरियार्थक संग्या क्या है बताइए मंत्री जी के ठहनने की वस्ता कीजिए किरियार तक संग्या बताना है आपके लिए मंतरी जी विवस्ता ठहरने कीजिए तो बताईए 83 का सही आंसर है किरियार तक जो संग्या है इसे में तो 83 का विकल्प नमबर B यान की ठहरने आपका सही आंसर होगा मुझे किस परकार का सर्व नाम है मुझे उत्तमपरोषे, अन्नपरोषे, मद्यमपरोषे या इन में ऐसी कोई नहीं 84 का सही answer बताना है मुझे किस फिरकार का सहर्वनाम है तो 84 का right answer विकलब number 1 या निकी उत्तमपरोष उत्तमपरोष आपका यहां पर सही answer है Question number 85 निम्लिखित में से क्या एक निष्च वाचक शर्वनाम है निष्च वाचक शर्वनाम क्या है यहाँ पर nowhere 84 85 का शई आंसर बताना है तो आपका right answer है निष्च वाचक में यह आप का शई answer होगा यह आपका सई answer है निम्र में विसेशन सब्द है बड़ापा, क्रोध, दौड या सांत Q86 का सही आंसर बताईए यहाँ पर आपके लिए बिसेशन सब्द बताना है तो 86 का सही आंसर है आपका बिसेशन में सांत आपका सही आंसर होगा विद्वान ब्यक्ति पूज होते हैं में प्रियुक्त बिसेशन हैं कौन सा बिसेशन है यहाँ पर आपको पहचानना है कौच्छ नंबर 87 में बिद्वान ब्यक्ति पूज होते हैं में प्रियुक्त बिसेशन है 87 का सही आंसर होगा B यानि की गुणबाचक बिसेशन बिलकुल चाही बहुत बढ़ी हैं बाचक राइट आंसर है यदि मुड़ना यहाँ पर क्या लिखा है यदि मुड़ना अकर्मक किरिया है तो इसकी सकर्मक किरिया क्या होगी मुड़, मुड़ना, मुड़जाना या मुड़वाना देखें मुड़ना यह अगर अकर्मक किरिया तो इसकी सकर्म किरिया क्या होगी तो 88 का सही आंसर है C आनिक मोड़ना मोड़ना आपका यहाँ पर सही आंसर होगा मा ने पिताजी से सामान मंगबाया यहां किरिया का कौन सा रूप है तो आकर्म किरिया, दुईकर्म किरिया, अग्यार्थक किरिया या प्रिण आर्थक किरिया तो आपका नवासी का सही आंसर होगा यहां पर प्रिण आर्थक किरिया विकल नंबर D. राइट आंसर है कौन सा पद बिक्रत नहीं होता कौन सा पद बिक्रत नहीं होता तो 90 का आपका जो सही आंसर है वहें आपका राइट आंसर 90 का B यानिकी अभियब अभियब आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही अंगला कॉश्चन कि आप पूँचा क्या है यहाँ पर कि अर्थ की आधार पर संबंद बाचक अभियब को कितने भागों विवक्त किया जाता है 12, 13, 14, 15 यह आपके चार विकल्ब दे गए है अर्थ की आधार पर संबंद बाचक अभियब को कितने भागों विवक्त किया जाता है तो आपका राइट आंसर है यानिकी 13 भागों में यहाँ पर कॉश्चन पूचा हाथी का स्त्री लिंग होगा हाथी का स्त्री लिंग बताने आपके लिए हाथी का स्त्री लिंग क्या होगा तो 92 का सही आंसर आपको बताना है और हाथी नी आपके यहाँ पर सही आंसर विकल्ब नंबर C आपका राइट आंसर है यहाँ पर आपसे कॉश्चन नंबर 93 पुंचा पुस्तक रखी है बाक्य में बचन है पुस्तक रखी है बाक्य में बचन है एक बचन दुई बचन बहु बचन या त्री बचन हुई थी यहाँ पर आपके लिए सामन भूतकाल का बात के बताना है तो 94 का येक राइट आंसर है बरसा हुई बरसा हुई तो विकल्प नमबर ये आपका सही आंसर होगा ब्रक्षे से पत्ते गिरते हैं इस बात के में से कौन सा कारक है ये आपका जो से दिया है यहाँ पर से ये कौन सा कारक है अपादान कारण कर्म या अधिकरण तो 95 का सही आंसर विकल्प नमबर एक यानि की अपादान अपादान सही आंसर है कानो सुनी बात पर यकीन मत करो रेखानकित पद का कारक बताईए कानो सुनी तो यहाँ पर आपके लिए रेखानकित पद का कारक बता है करता कर्म करन या संप्रदान तो 96 का सही आंसर है आपका सी आनिकी करन आपका सही आंसर होगा चौकी का तत्सम सब्द क्या है बताइए यह आपका चौकी है और इसका तत्सम सब्द क्या है तो कौस्चन नमबर 97 है महत्वण कौस्चन पूंचा गया है और आपर 97 का सही आंस आंसर है विकल्प number c right answer होगा, यहाँ पर है, पूछा है कि खिच्डी किस पिरकार का सब्ध है दे सज, विदे सज, तत्सम या तढ़धव क्ोश्च नंबर है आपका 99, खिच्डी किस पिरकार का सब्ध है 99 का विकल्प number a सही आंसर है यानि कि दे सज, दियेगा विकल्प में तो अती उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है पूशा है तो 99 एग का राइट आंसर अती थी में अती उपसर्ग का प्रियोग नहीं हुआ है question number है आपका क्या है right answer यहाँ पर देखिए question number है आपका 102 question यहाँ पर है निम्न में स्वी प्रित्य रहत सब्द है प्रित्य रहत सब्द बताना है दर्शनी भेख्चुक या दुर्गुण या कर्तब भी question number 100 पूँचा है और दुर्गुण जो आपके यहाँ पर दिया है आपका सही answer होगा question number 101 है आचार का बिलोम सब्द क्या होगा अनाचार, अत्याचार, आनाचार या विचार आचार का बिलोम बताना है तो आपके हैं यहाँ पर सही answer है आचार का बिलोम होगा question number 101 का अनाचार यहाँ पर question number 102 है निमलिकित में उसे निंदा का बिलोम क्या होगा निंदा का बिलोम बताने हैं आपके लिए निंदा का बिलोम क्या होगा बहुत ही महत्पुन question है question number 102 और इसका सही आंसर होगा क्या होगा right answer इस्तुती इस्तुती आपके यहां पर सही आंसर होगा question number आपका 103 कुछा है दिये गए विकल्पों में से उत्रकंठा के समानार्थी सब्द कौन से हैं उत्रकंठा के समानार्थी सब्द आपके लिए बताना हैं बताईए उत्त कंठा के समनार्थी सब्द हैं तो 103 का राइट आंसर विकल्प नमबर C उत्त सुक्ता और अभिलासा विकल्प नमबर C आपका सही आंसर होगा प्राची का पर्यावाची सब्द कौन सा है प्राचीन पूर्व प्राकृत प्रेग्या Question Nope 104 का सही आंसर बताना है प्राची का प्रेग्यावाची तो 104 का c राइट आंसर है पूर्व पूर्व आपका सही आंसर है इनमे से कौन से सब्द का अर्थ हिंदी और अंग्रेजी में भिन होता है तो बताईए इनमेंसे कौन से सब्द का अर्थ हिंदी और अंग्रेजी में भिन होता है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है 105 का विकल्ब नमबर B आनिकी दूंगरी आपका यहाँ पर सही आंसर है बेलकुल सही विकल्ब नमबर B आपका राइट आंसर है Q106 क्या पूंचा गया है Q106 है सेंधाओ का आसाय निम्न मेंसे कौन नहीं है नहीं है पूंचा है आपसे नमक, घोडा, सोना या समुद्रे Q106 का सही आंसर है आपका सोना आपका यहाँ पर राइट आंसर है बेलकुल सही सोना विकल्ब नमबर B सुरूती सम भिनातक सब्द के जोड़ों को पहचान नहीं है पर तो पहचान ये जोड़े कौन है Q107 में आपको महत्वण Q107 कूंचा गया है और इसका जो सही आंसर है 107 का यह राइट आंसर है अपेक्छा उपेक्छा आपका सही आंसर यहाँ पर होगा सुरूती सम सब्द योगमी की भिन्य अर्थवाली सही जोड़ी को पहचान नहीं है आपर Q108 में तो 108 में आपका राइट आंसर है यहाँ पर 108 में A यानि की कुल कूल आपका सही आंसर होगा जिसके पास कुछ भी ना हो तो इसके लिए एक सब्द आपके लिए यहाँ पर बताना है जिसके पास कुछ भी ना हो तो क्या होगा एक सब्द तो 109 का राइट आंसर है आपका B आनि की अकिंचन अकिंचन आपका यहाँ पर विकल नमबर B राइट आंसर है 109 का 110 है जिसे पिरमान द्वारा सिद्द ना किया जा सके उसके लिए एक सब्द है सही सब्द कौन सा होगा जिसे पिरमान द्वारा सिद्द ना किया जा सके उसके लिए सही सब्द है तो 110 का राइट आंसर है आपके हैं पर विकल नमबर C राइट आंसर है अब प्रमी आपका सही आंसर है महाधन इस का संदी रूप होगा तो महाधन इस का संदी रूप जो होगा 111 का बहे आपका राइट आंसर C आनकी महिस Q112 है सदानंद का संदी विच्छेत कीजिए सदानंद का संदी विच्छेत करना है तो 112 का right answer है, आपका विकल्प नमबर ए आनिकी सत्य धन आनन्द आपका right answer होगा Question number 113 है, मिनम्न मेंसे करमधाराइ समास का उधारन कौन सा है, बताईए करमधाराइ समास का, करमधाराइ समास का उधारन बताना है, तो 113 का ए राइट answer है यानिकि प्रिय सखा आपका सही आंसर है करमधाराय समास यथा संभाव में कौन सा समासे चार विकल्प हैं सभी लोग वीडियो को लाइक अबस्ते करते जाएं जोनों नहीं तक नहीं किया है और अपने यहाँ पर सही आंसर है 114 का विकल्प नमबर ए यानिकि अब विअभी भाव आपका राइट आंसर होगा निमनलिकित में से बाक्य का पिरकार क्या है बाक्य का पिरकार क्या है बाह है क्या सुन्दर द्रस्य है इसमें आपके लिए बाक्य का पिरकार बताना है तो question number 115 का right answer है आपका इहाँ पर क्या है 115 का right answer विकल्प number A right answer है 115 का यानि कि विसम्यादी बोधक विकल्प number A सही answer होगा question number 116 पूंचा है सीला आई और अंदे को सहारा दिया एह बाग के किस बाग के भेद का उधारन है सही विकल्प बताईए सीला आई और अंदे को सहारा दिया एह बाग के किस बाग के भेद का उधारना है तो सूला का सही answer है विकल्प number A यानि कि सही विकल्प बताईए बिल्कुल सही सही विकल्प बताईए आपका right answer है question number 17 है कि मेरे से पढ़ा नहीं जाता इस तुरुटी यप्त बाग के के लिए निम्न लिकित में से सुद्ध बाग के पहचानना है मेरे से पढ़ा नहीं जाता इसका सुद्ध बाग के कौन सा होगा तो question number 17 का right answer है मुझसे पढ़ा नहीं जाता मुझसे पढ़ा नहीं जाता विकल्प number D आपका यहाँ पर सही answer है question number आपका 118 पूँचा गया है कि सिक्षक के द्वारा ऐसी नांग्रेक कल्याण के लिए या अपना सर्वस्वलिदान तयार होने चाहिए जो समाज कल्याण राष्टे करने को तयार यहाँ पर आपके जो है इस परकार का question पूँचा क्या है तो आपकी यहाँ पर कूट भी देगा है देखिए यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ आपके कूट भी देगा है क्या है यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर question number 118 का C right answer यानि कि यहाँ पर आपका ला वा या और रा यह जो है आपके हाँ पर सही answer होंगे तो इस परकार आपकी right answer है यहाँ पर question number 119 देख लेते हैं क्या पूँचा क्या है question number 119 रस्चंपरताय की प्रवट्तक मानी जाती है तो रस्चंपरताय की प्रवट्तक मानी जाते हैं 119 का right answer है आपका B आनिकी भरत्मुनी सभी के लिए पता है भरत्मुनी राइट आंसर होगा B रस्त का स्थाइवा भूती चल कॉस्चिन है B रस्त का आपका राइट आंसर होगा 120 का विकल्प नंबर आपका C आनिकी उत्सा है यहाँ पर कॉस्चिन नंबर 121 पूंचा है सब नती के मूल, बिन निजभासा ज्यान के मिटे नहीं के सूल, और प्रियुक्त पद में कौन सा छंद है, हरी गीति का दोहा रोला या स्वर्ठा, तो यहाँ पर छंद बताना है, तो किसका सही आंसर, सी राइट आंसर होगा, यानि कि यहाँ पर दोहा है, कि इस छंद में 26 म मात्रा होती है, 1412 परियति होती है, और आपका यहाँ पर सही आंसर है, 122 का सी यानि की गेतिका, सो यहाँ पर कॉस्चिन नमबर 123 पूचा है, सो सुक सुजस्ट सुलभ मोही स्वामी में कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा, अनुप्रास, रूपक या व्यतिरेत, तो आप के यहाँ पर 123 का सही आंसर है, यहाँ पर इसमें अलंकार बताना है, तो अलंकार है, 23 में विकल्प नमबर C आनि की अनुप्रास आपका रॉपक या रूपक या रूपक ती तो यहाँ पर यह चार विकल्प दिये गए हैं, तो चरिन कमल बंदों हरी राही में अलंकार बताना है, तो 124 का C रूपक आनसर है, यानि की रूपक आपका सही आंसर है, काठ होना, मुअबरे का अर्थ बताईए, यहाँ पर मुर्फ होना, या सचेत होना, अस्टब होना, तो आपका राइट आनसर हो गए 125 का, काठ होना, तो आपका राइट आंसर 125 का विकल्प नंबर D आने की इस तब बे होना Q. 126 पूंचा है आय थे हरी भजन को ओटन लगे का पास कहाबत का अर्थ कौन से विकल्प में बताये गया है तो 126 का सही आंसर आपका यहां पर होगा वह है आपका राइट आंसर विकल्प नंबर E किसी कार विसेश की उपेक्चा कर किसी अन्य कार में लग जाना तो विकल्प नंबर E आपका यहां पर सही आंसर है यहां पर Q. 127 पूंचा है कबीरदास, तुलसीदास, सूर्दास आदी कौन से काल के संत कभी है आदी काल, रीतिकाल, भक्तिकाल या अधुनिकाल तो आपके हैंपर 127 का भी राइट आंसर होगा है यान की भक्तिकाल Q. 128 पूंचा की कभी तुलसीदास, ब्रंद, कभीरदास या सूर्दास question number 128 है और रीतिकाल की जो कभी हैं बहें ब्रंद हैं तो विकल्प number C आपका सही answer होगा question number 139 पूंचा है हुई बीरता की खालिस्तान की सांस सगाई जांसी में सुवद्रग उमारी चौहन की स्पंती को पूर्ण करें यहाँ पर आपका जो है कालिस्तान भनना है यहाँ पर क्या होगा 139 का तो यहाँ पर B राइट आंसर है बैभाव यहाँ पर हुई बीरता की बैभाव की सांत है सगाई जांसी में इस परकार आपका सही answer होगा question number आपका यहाँ पर 130 पूंचा है इनमें से जनपत का कभी हूँ विकल नंबर एस पर आंसर है question number 131 मूंचा है जिस किर्ती के लिए कभी नागरजुन को साहित अकादमी परुषकार मिला भहे किस भासा में रचित है संस्कृत, हिंदी, प्राकृत या मैथली में तो भहे किर्ती है सोबियत लेंड निहुरुप पुरुषकार किसे दिया गया था लोकाय तन के लिए सुमित्रा नंदन पंत के दानात गोबिंद मिस्र या रामबलास सर्मा 135 का ये सुमित्रा नंदन पंत आपके यहां पर सही आंसर होका तो यहां पर आपका कता सम्राठ प्रयमचंद का वास्तिविक नाम तैस का ए यानि की धन्पत राए आपका सही आंसर है हिंदी के सफलितम उपन्यासों में गिना जाने वाला आपका बंती की उपन्यासकार कौन है मनुभंडारी या मुर्दूला गर्ग या कृष्णा या चित्रा मदगल आपका बंटी उपन्यास की उपन्यास कार जो है तो 34 का ए राइट आंसर है यानि की मनुभंडारी प्रेमचंद्र की अधूरे उपन्यास का नाम क्या है बताईए प्रेमचंद्र जी का अधूरा उपन्यास कौन सा है तो question number 135 है और इनका अधूरा उपन्यास है मंगल सूत्र कौन सा है मंगल सूत्र आपका सही आंसर है question number है आपका 134 आसाल का एक दिन किस की रचिना है तो आसाल का एक दिन ये जो रचिना है किसकी रचिना है तो आपके यहां पर सही आंसर है अस साल का एक दिन 136 का डी राइट आंसर है मोहन राकिस मोहन राकिस आपका सही आंसर है question number 137 है निमलिकित मैंसे 1000 पर साथ दुबेदी द्वारा रचित निवंद कौन सा है बड़ापा उत्साव कुछ या कुटज पुचा है दीप जले संक बजे किस रचिनाकार की कृती हैं किस रचिनाकार की कृती है तो 138 का आपका जो सही आंसर है आपका विकल्प नमबर यहां पर बी आनिकी कनेय लाल मिस्व प्रभाकर उनसी प्रियमचंदर किस पत्रिका की संपादक रहे हैं पिरताप सरस्वती हंस असुधा वर्षा Question number 149 मूचा है प्रियमचंदर जी जो थे किस पत्रिका की संपादक रहे हैं तो 149 का भी राइट आंसर है आपका हंस राइट आंसर होगा प्रगती सी लेखक संग का पहला अधिवेशन किस वर्ष में हुआ था तो जो प्रगती सी लेखक संग का पहला अधिवेशन हुआ था एक किस वर्ष में हुआ था तो आपका सही आंसर है सन 1936 में 1936 आपका सही आंसर है आदुने खिंदी गद्य के जनक मानी जाते हैं भारतेंदू हरिश्चंद्र, महाबीर परसाद, दुबेदी, रामचन, सुकल, परतापनारण, मिस्र आदुने खिंदी गद्य के जनक मानी जाते हैं 41 का ए यानि कि भारतेंदू हरिश्चंद्र आपका सही आंसर होगा निमलिकित में ऐसे कौन सी रचिना भातेंद्व हरिश्चेंद्र जी की नहीं है नहीं पूचा है तो 142 में आपका सही आंसर होगा रण धीर प्रेम मुहिनी रण धीर प्रेम मुहिनी आपका सही आंसर है बिल्कुल सही question number आपका 143 है आर्थर कानन डायल से प्रभावित उपन्यासकार है देव किनंदन खत्री प्रेम चंद्र केशूरी लाल गोस्वामी गोपाल राम गहमरी तो आर्थर कानन डायल से प्रभावित उपन्यासकार जो है तो आपका right answer है गोपाल राम गहमरी आपका सही answer होगा विकल्प नमबर D परमात्मा का कुट्ता किसकी रचिना है तो आपका right answer है question number 144 का मोहन राकिस मोहन राकिस आपका सही answer है आचार राम चन्सुकल के निवन्द संग्रा चिन्ता मनी के अब तक कितने भाग प्रकासित हुए है एक तीन दो चार चिन्ता मनी है राम चन्सुकल जी की रचिना है और निवन्द संग्रा है और इसके जो अब तक है जो भाग प्रकासित हुए है चार भाग प्रकासित हुए तो विकल्प नमबर D राइट आंसर है आवारा मसीया इनमें से किस साहित्यकार की जीवनी है आवारा मसीया एक किस विदा की जीवनी है इस प्रकार पूंचा जाए किस विदा की रचना है तो यह जीवनी है और किस साहित्यकार की है तो आपका 46 का सब्सक्राइब करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं और पर क्लिक करें ताकि वीडियो की जानकारी आप के हां तक पहुंचें जाद से जाद वीडियो को सेर करना है और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाज सभी के लिए जय हिंद